जय हिंद दोस्तों, यदि यूनिट ने Premature हमारा सैंक्शन नहीं किया तो जवान पहुंचा एएफटी, और एएफटी ने क्या बोला और यूनिट ने क्या बोला? यूनिट ने बोला मैन पावर की कमी है, आगे से रिस्ट्रिक्शन है। इंडिविजुअल ने बोला मेरे घर में है प्रॉब्लम और मुझे जाना है Premature, मेरी सर्विस हो गई है 18 या 20 साल, मुझे अब pension आप भेज दीजिए, Premature भेज दीजिए। और ये मामला जब यूनिट में नहीं सुलझा तो पहुंचता है एएफटी में, और एएफटी में इस मामले के ऊपर क्या टीका टिप्पणी होती है, ये News है। एएफटी कुछ आधारों पर सैन्य सेवा से समय पूर्व रिहाई के अधिकार से इनकार नहीं किया जा सकता। यानी कोर्ट कह रहा है कि आप इस तरह यदि किसी की जनून प्रॉब्लम है तो ये नहीं है कि वो 20 साल सर्विस करके ही जाएगा या 28 साल सर्विस करके ही जाएगा, Premature का प्रावधान है तो उसे Premature भेजा जाएगा। यानी ये आपको उन लोगों के लिए खुशखबरी जो Premature जाना चाहते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Premature अभी सेना में बंद है, मैन पावर की कमी है, बहुत सारे बदलाव हो रहे हैं और बड़ा स्टेटमेंट केस बना के जाते हैं लोग, 0.5% है और इसमें बदलाव आगे नहीं देखा जा सकता। जैसा कि आ, आ, जैसे कि खबरें चल रही कि 2027 तक आपकी 1 लाख और सेना कम होगी, उन्होंने सेना को चुस्त दुरुस्त करने के लिए बहुत सारे काम चल रहे हैं, एलएमसी को भेजा जा रहा है। इसी के बीच एक उम्मीद की किरण है जो जगी है, जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं दोस्तों। चंडीगढ़, चंडीगढ़ का मामला है, सशस्त्र बल न्यायाधिकरण यानी एएफटी आर्म्ड फोर्स ट्रिब्यूनल ने माना है कि जब कोई व्यक्ति सेना में भर्ती होता है तो उन्हें एक निश्चित अवधि से पहले नहीं छोड़ने के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर करना पड़ता है। लेकिन एक बार जब वे सेवा में शामिल हो जाते हैं तो वे सेवा नियमों और विनियमों द्वारा शासित होते हैं और ऐसा नहीं किया जा सकता है। कुछ आधारों पर सेना से समय पूर्व रिहाई के वैधानिक अधिकार से इनकार कर दिया गया। ट्रिब्यूनल ने भारतीय सेना के अधिकारियों को, अब ट्रिब्यूनल ने, कोर्ट ने सेना के अधिकारियों को कहा कि मेडिकल कोर का एक बंदा है, सैनिक के अनुरोध पर फिर से विचार करिए कि आखिर वो यदि Premature जाना चाहता है तो आप उसको रोक नहीं सकते। उन्होंने केस को रिकमेंड किया कि आप इसको भेजिए, जिनकी बलों से समय पूर्व रिहाई के आवेदन को इस आधार पर खारिज कर दिया गया कि उनकी टर्म्स ऑफ जो सर्विस कंडीशन है वो पूरी नहीं हुई, यानी कलर सर्विस में ही जाएगा, Premature में नहीं जाएगा। अब नीचे कहानी क्या है, हालांकि ट्रिब्यूनल ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि वे इस मामले के सभी पहलुओं पर विचार करते हुए समय से पहले रिहाई की उनकी याचिका पर विचार करें, जिसमें बेहतर कोविड नाइन्टीन महामारी की स्थिति और सेना में भर्ती की सिफारिश भी शामिल है। जैसा कि कहा गया था कि उन्होंने कि कोविड नाइन्टीन जब महामारी हुई तो, आ, सेना की कमी भर्ती नहीं हुई, वो कमी का हवाला दिया। फिर उन्होंने कहा कि एएफटी लखनऊ पीठ के न्यायमूर्ति अनिल कुमार, वाइस एडमिरल अतुल कुमार जैन प्रशासनिक सदस्य की खंडपीठ ने वर्तमान में बेलगांव कर्नाटक में तैनात हवलदार ड्राइवर यमनप्पा राणा बागो द्वारा याचिका का निपटारा करते हुए आदेश पारित किया। यानी बंदे को जब यूनिट में हाथ पैर मारे, सीओ साहब के पास गए, चिट्ठी लिखी, एप्लीकेशन लिखी, आबा गए। जब उसको कुछ नहीं सूझा तो सीधा जाकर एएफटी में गया और मामला एएफटी में अब शायद ये क्या कह रहे हैं जरा सुनिए। आवेदक को दिसंबर 2004 में सेना में और आर्मी मेडिकल कोर में ड्राइवर के रूप में भर्ती हुआ। वो अपने परिवार के सदस्यों की विभिन्न चिकित्सा बीमारियों का हवाला देते हुए 2021 में सेना से समय से पहले रिहाई के लिए आवेदन किया था। यानी 2021 कोरोना के टाइम पर उसने कहा कि मेरे घर के बंदे बीमार हैं, मेरी माँ बीमार है, पापा बीमार है, कोई देखने वाला नहीं है, मैं कैसे नौकरी करूं। इस आधार पर समय से पहले रिहाई चाहता हूं। सेना में अपने कर्तव्यों का पालन करते समय उन्हें घरेलू और व्यक्तिगत जीवन की चुनौतियों और खतरों का सामना करना पड़ रहा था। वो कह रहा है कि मैं फौज की ड्यूटी कर रहा हूं तो मुझे घर से मैं ज़्यादा डिस्टर्ब हूं, तो मैं फौज की ड्यूटी अच्छे से नहीं कर पा रहा हूं, इसलिए मुझे सेवानिवृत्त किया जाए, यानी Premature retirement दिया जाए। उनकी याचिका का विरोध करते हुए, यानी उसको का कैसे सैन्य अधिकारियों ने क्या कहा हमारे चैनल ने कि आवेदक ने सेना में नामांकन के समय और उसके वर्तमान में हस्ता हस्ताक्षरित नामांकन फॉर्म में निहित उन्होंने जो कंडीशन है 20 साल की कलर सेवा जो उसको लिखा रहता है और 3 साल की आर एच ट्वेंटी प्लस थ्री का उसमें प्रावधान था, अनुबंध पर हस्ताक्षर किए। अब हवलदार भी बन गया तो उसकी 31 दिसंबर 2028 तक उसकी सर्विस बढ़ गई, यानी कलर सर्विस 2028 तक हो गई। यह तो उसका अनुबंध था सिपाही में वो ट्वेंटी प्लस थ्री था, लेकिन 15 साल के बाद Premature जा सकता है। इसको कोट करते हुए उन्होंने कहा है कोर में जनशक्ति की कमी, उन्होंने कहा मैन पावर की प्रॉब्लम है एएमसी में, और समय से पहले सेवानिवृत्त पर प्रक्षम अधिकारी द्वारा लगाई गई सीमाओं को ध्यान में रखते हुए आवेदक की समय से पहले सेवानिवृत्ति पर विचार करना संभव नहीं है, सेना अधिकारियों ने यह तर्क दिया। यानी सीधा कह दिया कि भैया मैन पावर की कमी है और उसकी टर्म्स ऑफ कंडीशन है नहीं, Premature अभी खुला नहीं है, कलर सर्विस से जा नहीं सकता, इसीलिए हम भेज नहीं सकते। लेकिन माननीय कोर्ट ने सभी पक्षों को सुनने के बाद, यानी सेना के अधिकारियों की बात सुनी, इंडिविजुअल की बात सुनी, घर की परेशानी देखते हुए कहा कि सेना अधिकारियों ने अनुकंपा के आधार पर समय से पहले छुट्टी देने की उनकी याचिका पर पुनर्विचार करने का आदेश दिया है, खासकर उनके संयुक्त परिवार के सदस्यों का खराब स्वास्थ्य है। उन्होंने कहा जिसकी फैमिली इस तरह प्रॉब्लम है तो वो किस तरह नौकरी करेगा, और उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिया कि आप पर इस पर पुनर्विचार करके हमें रिपोर्ट प्रस्तुत करें। तो आप आप सुन समझ सकते हैं कि लोग Premature के लिए बहुत सारे परेशान हैं, बहुत किसी न किसी एक्सट्रीम कंडीशन है, कोई आ, घर की व्यवस्था को नहीं संभाल पा रहा, अकेला बच्चा है और उसकी सर्विस 17, 18, 20, 22, 24 जो भी हो गई है, फौज से जाना चाहता है, और जब वहां न्याय नहीं मिला तो एएफटी गया, और एएफटी में और जज साहब ने फौज की भी सुनी, इंडिविजुअल की भी सुनी, परिवार की कंडीशन देखी और बोला इस पर पुनर्विचार करिए। दोस्तों ये Premature पर एक नया और अनोखा अपडेट है जो मैंने आपके साथ शेयर किया। धन्यवाद।